दोस्तों, bollywood में जंपिंग जैक के नाम से जाने वाले फेमस actor jitendra आज 80 साल के हो चुके हैं। 60 से 90 के दशक तक हिंदी सिनेमा में अपनी धाक जमाने वाले jitendra लगभग 200 फिल्मों में काम कर चुके हैं। bollywood में jitendra ने अपने करियर की शुरुआत 1959 में फिल्म नवरंग से की थी, लेकिन पहचान 1964 में फिल्म गीत गाया पत्थरों ने में से काम करने के बाद मिली। इसके बाद 1967 में jitendra की और सुपरहिट फिल्म फर्ज रिलीज हुई। jitendra ने 200 फिल्मों में काम किया है, जिसमें से 121 ही हिट फिल्में दी थी। जया प्रदा, श्रीदेवी, रीना रॉय, हेमा मालिनी और रेखा के साथ jitendra की जोड़ी लोगों को बहुत पसंद आती थी। jitendra का नाम रवि कुमार था, लेकिन फिल्म मेकर शांताराम ने उनका नाम बदलकर jitendra रख दिया था। यूं तो jitendra का नाम कई एक्टर्स के साथ जुड़ा, लेकिन बचपन से ही jitendra शोभा कपूर को पसंद करते थे और समय ऐसा भी आया जब jitendra हेमा मालिनी से शादी करना चाहते थे, लेकिन तभी शोभा कपूर अपने परिवार वालों के साथ jitendra के घर पहुंच गई। फिर jitendra ने हेमा मालिनी के लिए अपने इरादे बदल दिए और 1974 में jitendra ने शोभा से शादी कर ली।